वेल दोस्तों, अगर आप एक hair curler लेना चाहते हो, भले ही आप अपने पर्सनल यूज के लिए लो या फिर आप एक मेकअप आर्टिस्ट हो, अपने शॉप या सलून के लिए लेना चाहते हो। देखो यार, हेयर कर्लर्स ना पहली बात तो अलग अलग टाइप के आते हैं। कुछ आपको सेवन एम एम थिन वाले मिलते हैं जिनको कि आप चॉपस्टिक कर्लर भी कहते हो। वो बेसिकली ना हेयर्स को काफी ज्यादा कर्ली जिसको करना है उसके काम आते हैं। वरना सेकेंडली नाइनटीन एम एम या फिर ट्वेंटी फाइव एम एम वाले भी आते हैं जो कि थोड़े बड़े कर्ल्स लेके आते हैं आपके बालों में। अब यहाँ पर आपको एक दो चीज ध्यान रखनी है कि आप जो भी hair curler ले रहे हो उसमें आपको सेरेमिक कोटिंग मिले, सो that जो हीट डिस्ट्रीब्यूशन है इवन हो, साथ ही साथ आपके बालों को भी कोई नुकसान ना हो। बाकी तो गाइस अगर आपको भी एक hair curler लेना है, कंफ्यूज हो, make sure to watch this video till the end. आपको अमेज़न पर सबसे ज्यादा बिकने वाले पांच हेयर कर्लर्स बताऊंगा जो कि मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है, कोई भी उन्हें परचेस कर सकता है आंख बंद करके। अगर आप ETetra Hub पर नए हो, सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन दबा दो। बाकी गाइस चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड। गाइस वीडियो में सबसे पहले आता है नंबर फाइव पे, जो कि आपको ROZIA hair curler मिल जाएगा। ये बेसिकली चॉपस्टिक hair curler है। आपको एक एवरेज सी बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है। जो इसका मटेरियल है वो टाइटेनियम आता है एंड इसका जो बैरल है ना काफी जल्दी हीटअप हो जाता है, तो विद इन मिनट्स आप अपने हेयर्स को कर्ली कर सकते हो इसके थ्रू। सारे हेयर टाइप्स को सूट करता है। इसकी जो कॉर्ड लेंथ है वो आपको टू पॉइंट फाइव मीटर मिलती है, जो कि काफी ज्यादा है। ऑन ऑफ का स्विच आपको मिल ही जाएगा hair curler के ऊपर। एंड एज I said, अगर आप एक प्रोफेशनल hair curler लेना चाहते हो अपने सलून के लिए, उस पर्पज के हिसाब से काफी अच्छा है। बाकी पीछे की तरफ आपको 360 डिग्री रोटेटेबल इसकी कॉर्ड मिल जाती है, सो that आप जब भी हेयर को कर्ल करोगे तो कॉर्ड को कोई नुकसान नहीं होगा। प्राइस की बात करूं तो ये जो hair curler है ना सेवन नाइनटी नाइन रुपीज का आता है। अगर आपको ये प्रोडक्ट मिल जाए लगभग छह सौ रुपए के आसपास तो आप इसको ले सकते हो, बट इस बजट में मैं इसको रिकमेंड नहीं करता। हाँ, चॉपस्टिक hair curler लेना चाहते हो, यही आपकी नीड है, देन आप चेकआउट कर सकते हो। Now guys comes the fourth one which is from Havells, इनका H C four zero three one chopstick hair curler. Guys ये भी सेवन एम एम का एक चॉपस्टिक hair curler आ जाता है जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी आती है in comparison to Rozia. Short and long hairs दोनों तरह के हेयर्स में काम कर जाता है। आपको यहाँ पर सेफ्टी स्टैंड देखने को मिलता है, इसके अंदर ऑन ऑफ बटन मिल जाता है, एलईडी इंडिकेटर्स दिए हुए हैं। पीछे की तरफ वही three sixty degree swivel cord मिल जाती है एंड इसमें ऊपर ही ऊपर इंसुलेटेड टिप लगी हुई है जो कि बेसिकली एक कोल्ड इंसुलेटेड टिप होती है, सो that वहां आपका हाथ वगैरह टच हो जाए तो जले ना। ऑल ओवर गाइस havells की तरफ से काफी बढ़िया hair curler है। प्राइस की बात करूं तो पंद्रह सौ रुपए के आसपास आ जाता है ये। अब यहाँ पर आपको दो साल की वारंटी भी मिलती है, तो अगर आपका यूज प्रोफेशनल है देन आप इस वाले को ले सकते हो। Now guys comes the third one which is from Vega, इनका VEGA Ease Curl. ये जो hair curler है ना 19 एम एम बैरल के साथ में आता है। आगे आपको इसमें क्लैम्प भी दिया हुआ है, तो लाइक आपको तो आपको कुछ डी आई वाई हैक्स करके इसके थ्रू स्ट्रेटनिंग भी कर सकते हो। यहाँ पर बेसिकली आपको क्रोम प्लेट्स मिलती हैं जो कि सेरेमिक कोटिंग के साथ आती है, तो जलने वगैरह का खतरा नहीं रहता। एंड एक क्लैम्प भी मिल जाता है आगे की तरफ। यहाँ पर जो मैक्सिमम टेम्परेचर है वो 200 डिग्री तक ही जाता है। बाकी सेम वही कूल टिप मिल जाती है आगे। आपको एक ठीक ठाक बिल्ड में देखने को मिलता है। पैंतीस वॉट के आसपास का पावर कंजप्शन है इसका। ये भी दो साल की वारंटी के साथ आता है। Guys at number three you can check this one. Price की बात करूं बारह सौ रुपए में आ जाता है एंड इस बजट में डेफिनेटली इसको चेकआउट कर सकते हो आप। Now guys here comes the second one which is from Agaro, इनका H C six zero six double zero one hair curler. यार agaro का ये जो hair curler है ना ट्वेंटी फाइव एम एम बैरल के साथ में आता है। सबसे पहले इसका जो बिल्ड है, अब तक के सारे hair curler से सबसे बेहतर निकल के आता है। एक प्रीमियम पॉलीकार्बोनेट बिल्ड मिलेगा आपको। बाकी इसमें भी आपको सेरेमिक कोटिंग मिल जाती है। बाकी इसका जो बैरल है थोड़ा लंबा आता है, आगे वही कूल टच टिप मिलेगी, 360 डिग्री स्वेवल कॉर्ड मिल जाती है एंड एक ग्लाइड क्लैम्प भी मिलता है। बाकी इसका जो स्टैंड आता है वो प्रैक्टिकल स्टैंड है, लाइक इजीली आप उसको पुट कर सकते हो कहीं पे। बट बाकियों में जो आता है ना वो काफी छोटे आते हैं, तो वो ले दे के गिर ही जाते हैं हेयर कर्लर्स। यहाँ पर भी आपको दो साल की वारंटी मिल जाती है, 200 डिग्री तक ये चला जाता है। इसका जो प्राइस है एट हंड्रेड रुपीज के समथिंग आता है एंड मेरी तरफ से at number two highly recommended है। अगर आपका बजट मैक्सिमम हजार रुपए तक ही है ना तो इस वाले को चेकआउट करो। Now guys here comes the last and the best one. अब ये जो hair curler है थोड़ा सा महंगा आता है, आपको philips की तरफ से देखने को मिल जाता है इनका B H eight six two hair curler. ये भी आपको सिरेमिक कोटिंग के साथ मिलता है, सिक्सटीन एम एम की बैरल आती है इसकी, सारे इंडिकेटर्स वगैरह मिल ही जाते हैं। ओवरऑल इसका जो बिल्ड है ना लाइक agaro काफी प्रीमियम निकल के आता है। 360 डिग्री स्वेवल रॉड मिल जाती है पीछे की तरफ, कूल टिप वगैरह सब है, सिरेमिक कोटिंग मिलती है यहाँ पर भी, बाकी ऑन ऑफ स्विच वगैरह मिल जाता है। यहाँ पर जो पावर कंजप्शन है 40 वॉट के आसपास आता है, तो इसका जो हीटिंग टाइम है ना वो काफी कम लगता है इसमें, like within one minute full heat हो जाता है एंड आपका काम निकाल देता है बढ़िया। इसकी प्राइस की बात करूं एटीन हंड्रेड नाइनटी नाइन रुपीज के आसपास आ जाता है एंड इस प्राइस में सबसे ज्यादा बिकने वाला hair curler है ये। दो साल की आपको वारंटी मिल जाती है। That's it for the video guys. अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करना, नीचे कमेंट्स में बताओ इनमें से कौन सा hair curler आप लेने वाले हो, ऑलरेडी ले चुके हो। बाकी मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में।